Hello Friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जिस project पे काम करेंगे वो होगा एक 4 volt battery charger, जो कि आप घर पे आसानी से और बहुत ही सस्ते प्राइस में बना सकते हैं। इसका जो टोटल खर्चा होगा दोस्तों वो 15 से 20 रुपए के आसपास बन के पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और इससे आप कोई भी बैटरी जो कि 4 वोल्ट की है या फिर आप lithium ion battery जो कि 3.7 वोल्ट, इन दोनों को easily charge कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ IN4007 के 4 Diode, जिससे हम ब्रिज रेक्टिफायर बनाएंगे। तो ब्रिज रेक्टिफायर बनाने का सबसे ईजी और बेस्ट तरीका मैं आपको बताता हूँ। जो Diode के ऊपर जो सिल्वर लाइन है, तो दो Diode के दोनों सिरे जो सिल्वर लाइन वाले हैं वो उन दोनों को मिला दें इसी तरीके से। अब जो दूसरे दो Diode हैं उनके बिल्कुल अपोजिट यानी सिल्वर लाइन के अपोजिट साइड से दोनों को आपस में मिला दें। ये देखिए, अब जो दो ओपन सिरे हैं दोनों, वो दोनों को आपस में दोनों साइड से ऐसे ट्विस्ट कर दें। तो जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है वो कंप्लीट है दोस्तों। और जो ब्रिज रेक्टिफायर का जो मेन काम होता है जो दोस्तों वो होता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। और जहाँ पे दोनों सिल्वर लाइन मिलती हैं वहाँ पे डीसी आउटपुट पॉजिटिव होता है और उसके अपोजिट नेगेटिव होता है। तो यहाँ पे मैं एक कैपेसिटर ले रहा हूँ 470 माइक्रोफैरेड 25 वोल्ट का। तो जो बड़ी वाली लेग है ये पॉजिटिव है, छोटी वाली लेग है ये नेगेटिव है। तो जहाँ पे दोनों सिल्वर लाइन मिलती हैं Diode की, वहाँ पे हम कैपेसिटर का पॉजिटिव सिरा लगाएंगे और उसके अपोजिट साइड में जो कैपेसिटर का नेगेटिव सिरा लगाएंगे। ये देखिए, इसी तरीके से आपको करना है। यहाँ पे एक मैं 12 वोल्ट का zener diode ले रहा हूँ। तो जो इसकी जो ब्लैक लाइन दिख रही है ये दोस्तों इसका नेगेटिव सिरा है और उसके ऑपोजिट सिरे है। तो जो ब्लैक वाली लाइन है वो पॉजिटिव सिरे के ऊपर कनेक्ट करनी है और दूसरी नेगेटिव सिरे के ऊपर। ये देखिए, तो अब मैं यहाँ पे 105J 450 वोल्ट का कैपेसिटर ले रहा हूँ और साथ में मैं लूँगा 1 मेगा ओम की क्वार्टर वाट में एक रेजिस्टेंस। और जो हमारा जो कैपेसिटर है उसके दोनों सिरों के ऊपर ऐसे रेजिस्टेंस को मैं कनेक्ट कर दूँगा।
ये देखिए मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब जहाँ पे हमने कैपेसिटर के सिरे कनेक्ट किए थे और zener diode के, तो zener diode के जो ब्लैक वाली पट्टी है उसके ऊपर रेड वायर और उसके अपोजिट ब्लैक वायर, यानी कि ये हमारा डीसी आउटपुट के लिए है। और जो दूसरी साइड है उसके एक सिरे के ऊपर हम कैपेसिटर कनेक्ट कर देंगे। और एक यहाँ पे मैं ले रहा हूँ अठहत्तर जीरो पाँच regulator आईसी, जिसके इनपुट में पहले मैं वायर कनेक्ट कर दूंगा, जो कि हमारी जो हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है उससे जो आउटपुट आया उसका पॉजिटिव और नेगेटिव। तो बीच वाली जो लेग है इसके ऊपर इनपुट और आउटपुट की दोनों लेग सेम रहेंगी। तो एक यहाँ पे मैं चौवन जीरो आठ का Diode ले रहा हूँ, तो इसकी जो सिल्वर लाइन है वो आगे की तरफ होनी चाहिए और जो ब्लैक सिरा है वो हम regulator के आउटपुट सिरे पे पॉजिटिव लेयर के ऊपर कनेक्ट करेंगे और एक रेड वायर यानी कि पॉजिटिव आउटपुट के लिए एक रेड वायर कनेक्ट करेंगे। तो ये देखिए जो हमारा कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। जो हमारा जो कैपेसिटर है दोस्तों उसके एक सिरे पर हम 220 वोल्ट का एक वायर कनेक्ट करेंगे और उसके अपोजिट दूसरा वायर। तो मैंने यहाँ पे एक mdf board का छोटा सा बॉक्स बना लिया था पहले ही, तो इसके अंदर मैं इसको फिक्स कर देता हूँ। पहले 220 वोल्ट का वायर इससे कनेक्ट करेंगे। इस 220 वोल्ट का एक सिरा कैपेसिटर के ऊपर जाएगा और दूसरा सिरा जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है उसके अपोजिट साइड में जाएगा। तो ये देखिए, तो मैंने इसमें पैक कर दिया है। देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। अब मैं इसको फुल्ली पैक कर देता हूँ। ये देखिए, अब मैं इसकी मार्किंग वगैरह करके आगे की प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने सारा कर दिया है, 220 वोल्ट से इसके कनेक्ट कर दिया है। और इसका जो आउटपुट वोल्टेज है वो पहले मैं आपको मल्टीमीटर की हेल्प से चेक करवा देता हूँ कि आउटपुट वोल्टेज इसका कितना आता है। ये देखिए इसका जो आउटपुट वोल्टेज है लगभग 4.8 वोल्ट के आसपास आ रहा है दोस्तों। और हमारी जो lithium ion battery है या फिर कोई भी 4 वोल्ट की बैटरी है उसको चार्ज करने के लिए हमें 4.78 के आसपास ही हमें वोल्टेज चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको एक 4 वोल्ट की छोटी बैटरी जो 0.5 एम्पेयर की है वो वाली चार्ज करके दिखा देता हूँ।
तो पहले इसके बैटरी का मैं वोल्टेज चेक करवा देता हूँ आपको। तो इसका वो जो वोल्टेज है वो लगभग तीन पॉइंट पाँच के आसपास है, थ्री पॉइंट फाइव वोल्ट है। तो अब मैं इसको चार्ज लगाता हूँ, दोनों वायर मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ, ब्लैक वायर नेगेटिव के ऊपर और रेड वायर पॉजिटिव के ऊपर। तो अब मैं इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए मैं लगा देता हूँ। तो अब पंद्रह मिनट के बाद मैं इसको आपको चेक करवा देता हूँ इसका जो वोल्टेज है वो कितना इंक्रीज़ हुआ है। उसके बाद में मैं आपको lithium ion battery भी चार्ज करके दिखाऊंगा। ये देखिए लगभग चार पॉइंट सात, यानी कि लगभग इसने पाँच छः वोल्ट तो कवर कर दिया। ये अच्छे से चार्ज कर देता है। पहले मैं lithium ion battery की आपको वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। ये देखिए इसका जो वोल्टेज है वो थ्री पॉइंट सेवन के आसपास है। अब इसको मैं इसको चार्जिंग करने में थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों, इसको मैं आधे घंटे के, के लिए लगा रहा हूँ, क्योंकि इसका जो बैटरी का जो एम्पेयर है वो ज़्यादा होता है और हमारे charger का एम्पेयर है वो थोड़ा कम है, इसलिए ये जल्दी चार्ज नहीं होगी, तो इसको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। तो तकरीबन आधे घंटे को मैंने इसको चार्ज लगाया है। उसके बाद मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। तो इसका जो वोल्टेज आया है दोस्तों वो लगभग तीन पॉइंट चार के, मतलब चार वोल्ट के आसपास ये हो गया है।
I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। बस इसका एक ड्रॉबैक यही है दोस्तों, बैटरी को चार्ज करने में इसको थोड़ा टाइम लगता है। बाकी जो नॉर्मल हमारी जो चार वोल्ट की बैटरी आती है उसको जल्दी फास्टली चार्ज कर देता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल the best. बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।